अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी फ्रैंकी, चिकन फ्रैंकी। मैंने इसे नाम दिया है Kaju Chicken frankie. बहुत ही मज़ेदार, झटपट घर पर आसानी से बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी Kaju Chicken frankie बनाते हैं। चलिए सबसे पहले एक बड़ी सी पात्र के अंदर दो कप मैदे का आटा डाल दीजिए। अब नमक आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं या आधा छोटा चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए। मैं हमेशा तीन चार टेबल स्पून जितना असली घी डाल देती हूँ। असली घी के बजाय आप तेल भी डाल सकते हैं। बहुत अच्छे से सबसे पहले तो असली घी डालकर मिक्स कर लीजिए आटे को। और ये जो हमने नमक भी डाला है मिक्स हो जाएगा ना। जब अच्छा मिक्स हो जाए तो नॉर्मल टेम्परेचर पे पानी लीजिए, जो सादा पानी आता है पीने का, उससे बहुत अच्छे से आटा लगा लीजिए। हमें आटा अच्छा गूंदना है। अब अच्छा गूंदना क्या होता है, वो ये है कि पानी बहुत ज़्यादा मत डालिए, लेकिन जो हम हाथों की मदद से जो चार से आठ मिनट तक मसलते हैं, वो मसलन से जो आटा सॉफ्ट होना चाहिए, ना कि बहुत ज़्यादा पानी डालने से आटा सॉफ्ट होना चाहिए। तो पानी नॉर्मल डालें, जितनी ज़रूरत है उतना डालें। और सॉफ्ट आटा लगाने का मतलब ये है कि बहुत अच्छे से मसलिए, पाँच सात मिनट तक बहुत अच्छे से आटे को मसलिएगा। जब अच्छे से मसल लें तो इसके ऊपर थोड़ा सा आप चाहें तो तेल का हाथ लगा सकते हैं हमारे आटे के ऊपर, और किचन टॉवल से ढक दीजिए और तकरीबन आधे घंटे के लिए साइड पर रहने दीजिए। तब तक हम आगे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। ये तकरीबन आधा किलो चिकन बोनलेस है, थाई पोर्शन है, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। मैंने कितने बड़े-बड़े पीस किए हैं, आप भी चाहें तो इतने बड़े-बड़े पीस कर सकते हैं। चर्बी निकाल के दो तीन पानी से धो के नितारने के बाद इसे एक बाउल के अंदर डाल दीजिए। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। मैंने आधा छोटे चाय का चम्मच नमक डाला है इसमें। वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए। आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और मैं नींबू एक छोटा सा था वो डाल रही हूँ, तो मैं आपको बता देती हूँ लमसम कितने टेबल स्पून या टीस्पून निकला है। ये तकरीबन आप देख सकते हैं एक टीस्पून और थोड़ा सा ऊपर, तो इतना छोटा नींबू था, मैंने साबुत पूरा नींबू ही डाल दिया। अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे मैरिनेट करने के लिए दस पंद्रह मिनट के लिए, आधे घंटे के लिए ढक कर फ्रिज में रख दीजिए मैरिनेट करने के लिए। अगर क्लाइमेट अच्छा हो तो आप ढक कर बाहर भी रख सकते हैं। ये है थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया, तकरीबन वन फोर्थ कप जितनी होगी। और ये है तकरीबन बाईस काजू और तीन हरी मिर्चियाँ मैंने ली हैं, आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। ये बाज़ार की फ्रेश क्रीम ली है, ये पूरी ही हमें डालनी है। तो ये सारी चीज़ों को सबसे पहले तो आप मिक्सर जार के अंदर डाल दीजिए। इसके साथ साथ जो फ्रेश क्रीम है ये पूरी साबुत डाल देती हूँ। आप हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, मैं कम डाली हूँ। बहुत अच्छे से पीस लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। चलिए आधा घंटा हो चुका है चिकन को, तो मैं यहाँ पहले चिकन फ्राई कर लेती हूँ। एक फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा मक्खन डाल दीजिए या फिर आप तेल भी डाल सकते हैं।
और थोड़ा सा मेल्ट हो जाए तो चिकन के पीसेस है ये सारे लगा दीजिए इस तरीके से और इसे पकने दीजिए। आप चूल्हा मीडियम कर दीजिएगा और ये जो मसाला बचा हुआ है ये भी सारा डाल दीजिएगा चिकन के ऊपर और इसे मीडियम आंच करके तकरीबन 15-16 मिनट तक पकने दीजिए। जब आपको लगे थोड़ा सा पक गया है पीछे का साइड तो उलट पलट करते जाए बार बार। मैं तो उलट पलट कर रही हूँ सो दैट फ्राई पैन में अच्छे से फ्राई हो जाए, गल जाए चिकन, तब तक आपने उन्हें पकाना है। अब चाहे वो पंद्रह मिनट लें चिकन, सोलह मिनट, सत्रह मिनट, जितना टाइम लगे आपकी चिकन को। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपको समझ में नहीं आ रहा है चिकन पकी है कि नहीं, तो आप क्या कीजिए, आप एक छुरी है ना उसे इंसर्ट करेंगे ना, बहुत ही आसानी से चली गई, इसका मतलब आपकी चिकन हो चुकी है। आप देख सकते हैं अच्छे ग्रिलिंग स्पॉट्स भी आ गए हैं मेरी चिकन के ऊपर और मैंने चूल्हा मीडियम पर रखा। आप चाहें तो चूल्हे को स्लो से मीडियम के दरमियान भी रख सकते हैं कुछ देर के बाद, हाँ, कि आपको ऐसा लग रहा है कि चिकन गल नहीं रही है तो आप वो भी कर सकते हैं, बट मैंने मीडियम आंच ही रखा है। चलिए हो गई है चिकन, पंद्रह सत्रह मिनट हो चुके हैं, मैंने चूल्हा कर दिया बंद और इसे साइड पर रखकर एक कढ़ाई रख दीजिए, उसमें थोड़ा सा तेल डाल दीजिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इसके अंदर मैं डाल देती हूँ एक मीडियम साइज़ की प्याज को पीस कर इसे डाल दीजिए, चूल्हा मीडियम कर दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए ये जो प्याज है इसे हमें पका लेनी है। कच्चापन ये जो प्याज का निकल जाना चाहिए। तकरीबन समझिए ना चार मिनट लगेगी, बट बार बार चलाते रहिएगा और चूल्हा मीडियम पर ही रखिएगा। जब आप देखेंगे कि तीन चार मिनट हो गई है और प्याज अच्छी भून चुकी है इस तरीके से और कलर चेंज हो गया है, तो काजू का जो पेस्ट आपने साइड पर रखा है वो सारा डाल दीजिए और मीडियम आंच पर इसे भून लीजिए एक से दो मिनट, बार बार चलाते रहिएगा और जब अच्छा भून जाए, एक से दो मिनट हो जाए और इस तरीके से आप देखें उबाल आने लगा है और भून चुका है, तो मैं यहाँ वन फोर्थ कप जितना पानी डाल देती हूँ। मिक्सर जार के अंदर मैंने पानी डाला, उसमें चलाकर इसमें डाला है। इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए, चूल्हा स्लो कर दीजिए, नमक थोड़ा मैं एडजस्ट कर लेती हूँ और यहाँ पर मैं दो टेबलस्पून मक्खन मस्का डाल देती हूँ और इसे स्लो आंच करके ढक कर दम पर पकने दीजिए। चलिए वो पक रहा है, तब तक यहाँ पर वो जो चिकन पीसेस है इसे मैं इस तरीके से काट लेती हूँ, छोटे-छोटे पीस कर लेती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं मैं ये जो काटा है उससे पकड़ के इसकी जो पीसेस है छुरी से कर रही हूँ। आप चाहें तो हाथों से भी श्रेड कर सकते हैं। थोड़े मोटे-मोटे पीस रखेंगे ना थोड़ा अच्छा लगता है, मुंह में आता है ना तो अच्छा लगेगा। इसी तरीके से सारे पीसेस को आप काट लीजिए। अब आप चाहें, आपने काटना नहीं है तो आप पीसेस ही छोटे-छोटे रखिएगा कि काटने की ज़रूरत ना लगे। ये देखिए सारे बन चुके हैं, मैं इसे साइड पर रख देती हूँ। चलिए चार पाँच मिनट हो चुकी है, हल्का हल्का आप देख सकते हैं तेल ऊपर आ चुका है। तो इसमें जो साइड पर हमने चॉप करी हुई ये जो चिकन थी, जिसको मैंने ग्रिल करी हुई चिकन को पीसेस किए थे, मैं सारी नहीं डाल रही हूँ, थोड़ी सी साइड पर रख दी है प्रेजेंटेशन के लिए, बाकी की सारी डाल दीजिए। जो भी मक्खन भी जो हमारे फ्राई पैन के अंदर लगा हो वो भी सारा डाल दीजिए। इसे मिक्स कर लीजिए बहुत अच्छे से। अब आपको नमक एडजस्ट करने जैसा लगे तो डाल दीजिए। मैंने थोड़ा सा है ना तेल और डाला है। अब ये टोटली आपके ऊपर है, मेरा ये शॉर्ट मिस हो गया, माफ़ी चाहती हूँ। तो मैंने थोड़ा तेल डाला और वन फोर्थ कप जितना पानी डाला है और इसे एक बार चला लीजिए, मिक्स कर लीजिए। अब इसमें उबाल आ जाने दीजिए। तो जब उबाल आ जा रहा है तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा कसूरी मेथी को साइड पर रखा है, इसे थोड़ा सा हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए, तकरीबन आधी छोटी चाय की चम्मच होगी। इसे भी डालकर मिक्स कर लीजिए, अच्छा उबाल आ जाने दीजिए। उबाल आ जाता है, स्लो आंच करके इसे ढक कर तकरीबन पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता, तकरीबन चार पाँच मिनट लगेगी। ये देखिए तेल छूट गया ना, तो इसका चूल्हा कर दीजिए बंद। और अब हम आ जाते हैं हमारी रोटियों के ऊपर। चलिए काफ़ी देर से ये जो आटा है साइड पर रखा हुआ था, अब इसके ना आप इक्वली डिवाइड करके पेड़े बना लीजिए। तकरीबन मैं सात बना रही हूँ रोटियां इसकी, आप चाहें तो आठ भी या आपके हिसाब से जितनी निकालनी हो आप निकाल सकते हैं। सबसे पहले तो बहुत अच्छे से ये जो डिवाइड किया है आपने, इनके पेड़े बहुत अच्छे से बना लीजिए। जब अच्छे से पेड़े बना लें तो थोड़ा सा सूखा आटा लगाइए और इसे बेल लीजिए एक मीडियम साइज़ की रोटी के अंदर। ना ही पतली ना ही मोटी, और बहुत ज़्यादा बड़ी भी मत बनाइएगा, बहुत ज़्यादा छोटी भी मत बनाइएगा। आपके, आपको जितनी बड़ी चाहिए आप उतनी बनाइएगा। तो ये देखिए मैंने रोटी बना ली है एक। तवे को फास्ट आंच पर गरम कर लीजिए साइड बाय साइड, अच्छा गरम हो जाए तो मीडियम आंच करके इसके ऊपर हमारी जो रोटी है ये डाल दीजिए। इसे आठ दस सेकंड पकने दीजिए, आठ दस सेकंड हो जाए तो पलट दीजिए। पीछे का साइड भी आठ दस सेकंड हो जाए और दोनों ओर से कच्ची पक्की हो जाए तो निकाल कर साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारी आप कच्ची पक्की करके साइड पर रख दीजिए। अब आपने जब भी आपने ये जो फ्रैंकी बनानी है, ये मेरा मतलब है सर्व करनी है, तब आप आगे का प्रोसीजर कर लीजिएगा। बट मैं अभी ही सर्व कर रही हूँ तो मैं क्या कर रही हूँ, आप देख सकते हैं रोटी को अच्छे से कपड़े से दबा दबा कर पका लेती हूँ, दोनों ओर से अच्छे से पक जाती है रोटी। तो थोड़ा सा मैं मक्खन लगा के इसे रोस्ट कर लेती हूँ रोटी को दोनों ओर से, और अच्छी रोस्ट हो जाती है तो मैं इसे साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से सारी मैं पका लेती हूँ और मक्खन लगा लगा के रोस्ट भी कर लेती हूँ। वो क्यों कर रही हूँ मैं ये, इसके लिए कर रही हूँ क्योंकि मैं अभी ही सर्व कर रही हूँ। लेकिन अगर मैं अभी सर्व नहीं कर रही होती और कुछ देर बाद कर रही होती तो मैं कच्ची पक्की बनाकर रख देती और उसके बाद रोस्ट कर लेती और पका लेती मेरी ये जो रोटियों को। सारी रोटियां मैंने सेक भी ली हैं और थोड़ी सी रोस्ट भी कर ली है मक्खन में। आप चाहें तो तेल से भी फ्राई कर सकते हैं रोटियों को। चलिए अब जो साइड पर हमने ग्रेवी बनाई थी उसे गरम पर रख दीजिए। ये बारीक कटी हुई प्याज है, इसमें थोड़ी सी मैंने कोथमीर यानी कि हरा धनिया भी बारीक काट कर डाला है। इसमें दो टेबलस्पून जितना सिरका मैं डाल देती हूँ। इसे मिक्स कर लीजिए। आप चाहें तो हरी मिर्चियाँ इसी समय डाल सकते हैं। ये देखिए, बट मैं साइड पर रख रही हूँ। और ये अच्छा गर्म हो गया, चूल्हा मैंने कर दिया बंद। अब सबसे पहले आप एक रोटी लीजिए। सबसे पहले मैं तो नीचे पेपर रखती हूँ हमेशा।
अब इसके अंदर बटर पेपर के ऊपर एक रोटी रख दीजिए। अब बीच में फैला के इस तरीके से जो हमारी काजू वाली चिकन है ग्रेवी के साथ रख दीजिए। अब आपने जितना डालना है वो आपकी मर्जी है, आप कितना डालना चाहते हैं। सिरके वाली प्याज वहाँ बीच में रख दीजिए और थोड़ी सी हरी मिर्चियाँ आपने डालनी है तो आप डाल दीजिए और इसे रोल कर लीजिए और बटर पेपर को भी रोल कर लीजिए। और ये बन गई हमारी बढ़िया सी एक चिकन काजू वाली फ्रैंकी। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही डिलीशियस और झटपट भी बनती है, ज़रूर बनाइएगा इसे। अब यहाँ दो तीन वेरिएशन है, एक में मैंने हरी मिर्ची नहीं डाली है, एक में मैंने जब चिकन की ग्रेवी डाली थी उस पर थोड़ा सा कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाला, उसके बाद फिर प्याज डाली और हरी मिर्ची डाली और फिर रोल कर लिया मैंने। अब ये टोटली आपके ऊपर है, आपने क्या डालना है क्या नहीं डालना है, क्या स्किप करना है, आप आपके हिसाब से देख सकते हैं। खटास भी आप आपके हिसाब से सिरका आप डाल सकते हैं प्याज के अंदर, लेकिन हाँ प्याज के अंदर सिरका बहुत पहले से डाल के मत रखिएगा, नहीं तो बहुत खट्टी प्याज हो जाती है तो मज़ा नहीं आएगा आपको। अच्छा, मैंने क्या किया था, साइड पे जो चिकन रख दी थी ना ग्रिल करी हुई, ये मैं इसके अंदर ऊपर से डाल रही हूँ तो बहुत ही मज़ा मज़ेदार फ्लेवर आता है और दिखने में कितना खूबसूरत लग रहा है ना। तो इसी तरीके से मैंने सारी बना ली है फ्रैंकी और गर्मा गर्म मैं इसे सर्व करती हूँ। ये देखिए, ये तीसरी वाली मैंने जो सर्व की है, इसमें जो चिकन है वो मैंने अलग से जो साइड पे रखी थी, ये साइड पर ऐसे लगा दी है मैंने और उसके बाद मैंने प्याज वगैरह डाली और फिर रोल किया है। तो इसी तरीके से सारी बना लीजिए, आपके हिसाब से आपने जो जिस तरीके से बनानी है आप बनाएं और सर्व करें। इसी तरीके से मैंने बहुत सारी फ्रैंकीज़ की रेसिपी बहुत सारी माशाल्लाह बनाकर मेरे चैनल पर अपलोड की है। आप लोग के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। ग्रेवी में ज़्यादा स्पाइस नहीं है क्योंकि मैंने हरी मिर्चियाँ पीसने में ज़्यादा डाली नहीं थी। अगर आपको स्पाइस चाहिए ग्रेवी में तो आप हरी मिर्चियाँ ज़्यादा डाल दीजिएगा पीसने के अंदर, काजू वगैरह पीसते हैं तब। ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए इस वाली वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगी तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले के वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।